सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को नएने टाइप के नॉलेजवल वीडियोस देखने के लिए तो आज की इस वीडियों जो है हम अनबॉक्स करेंगे सैमसंग की N70 EVO प्लस 500GB की SSD को और ये जो है M.2 बाली SSD है तो इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और साथ में मैं इसको लगा के भी बताऊँगा अपने औसूस के A15 लेपडॉप में केसेस को लगानी होती है तो वीडियो जो है आप पूरा देखिएगा और ये जो है मैंने Amazon से पर्चेस की है तो ये मुझको 7,300 रुपे में मिली है तो अगर आपको खरीदनी है तो मैं नीचे लिंक देदूँ को डिस्क्रिप्सर में तो अधर से किलिक करके आप इसको खरीद भी सकते हो और इसके बारे में और भी डिटेल्स पता लगा सकते हो तो देखी इस परकार से ये दिखेगी तो अगर हम बात करें वारंटी तो 5 एर्स की वारंटी है और 7 डेस की रिप्लेस्पेन वारंटी है अगर आप Amazon से खरीदते हो या फिर इसमें कोई डिफेक्ट निकलता है तो आप ये 7 दिन के अंदर बापस करके नई मंगा सकते हो त तो 5 एर्स की वारंटी भी काफी अच्छी मिल रही है हमको तो अगर हम बात करें इसकी रिड़ स्पीड की तो करीब साले 3000 MB पर सेकंड इसकी रिड़ स्पीड है तो अब हम इसका वेट कर लेते हैं ये कितना इसका वेट है वजन है तो देखिए 9 ग्राम आ रहा है तो इसका वजन जो है ये 8 ग्राम देखिए 809 ग्राम के वीच है तो वेट काफी कम होता है ये M.2 SSD का तो देखिए ये मेरा अजूस का लेपटॉप है A15-2021 अब इसमें हम लगा के देखेंगे क्योंकि इसमें 512 GB की मुझको SSD मिली है जो की मेरे लिए काफी नहीं है तो इसमें हम लग आइंगे तो इस परकार से देखिए लेपटॉप खोलना होता है तो आपका लेपटॉप कौन सा है कैसे खोलेगा वह आप देख लीजिएगा तो देखिए इसके रिडि़ स्पीड साले 3000 MB पर सेकेंड है और राइडि स्पीड जो है 3300 MB या बोलें तो 3300 MB पर सेकेंड है जो फिर PCIe slot बोल सकते हैं और वो भी 3rd generation वाला अगर slot नहीं M.2 वाला तो आपके laptop में नहीं लगेगी तो यह आप पहरे देख लें अगर आपको पुराना laptop है तो या फिर आपको दूसरी SSD मंगाना पड़ेगी जो की 2.5 इंच वाली SSD होती है बागी यह M.2 वाली SSD है इनके लिए स्रोट होना ज़रूर है आपके motherboard में आपके laptop में तो यह आपको पहले देखना पड़ेगा और इस प्रकार से देखिए लेप्टॉप खुलता है F15 और यह जो है Intel का i7 11th generation वाला है और प्रोसेसर जो इसका वेरियंट है 11 800H तो इस प्रकार से खोलना है तो यह आपको देखन ना है कि आपका जो लेप-टॉप ऑफो किस पृकार से खुलेगा को सब देखिए इसको खोलना है तो जो भी प्लास्टिक का आपके पास कूच चीज होगी तो से इस प्रकार से खोलना है अगर इस टायब का लेप-टॉप आपके पास तो नहीं स्क्रेश आ जाते हैं तो इ नट तो खोल लिए लेकिन अब इसका लॉक खोलना है जो लॉक रेते हैं वो इस परकार से आपको कोई भी प्लास्टिक का पतली से कोई अगर आपके बास कोई चीज है तो उससे फसा के इसको खोलना है आप अगर इसक्रू डाइबर लगाएंगे तो इससे स्क्रेच आ सकते ह खोलना होता है, थोड़ा से मैं आपको तरीका बता दे रहा हूँ, तो पहले तो आप देख लिजेगा कि आपका कौन सा लेपटॉप है, कौन सी कंपनी का है, कैसे खोलता है, तो यह पता लगा लें, यूटूब पर देख लें, मॉडल लंबर डाल के, तो यह Asus का तो इस पर आपको खोलना है सबसे पह 다 suicidal ओर स्क्रेज्ट वगेरा, नहीं आना चाहिए अगर स्क्रेजर आ जाते हैं, तो two कvic ficou हाटी नहींा है, कॉन से लेपटॉप ऐसे होते हैं, उनको खोलने से वॉअरंटी नहीं जाती है, खासतोर से gaming laptop, बागी कोई कोई दूसरे laptop, अगर हुए उ आपके वारंटी चली जाएगा, अगर आपका लैपटॉप वारंटी में है तो, तो यह देखिए, मैं भी जो हूँ, इस लैपटॉप को फर्स्ट टाइम खोल ला हूँ, इसके पहले मैंने नहीं खोला इसको, और हाली में पर्चेस किया है मैंने, इसको दो दिन पहले, तो य यह खुल चुका है, और यह पूरा बैक कबर इसका खुल जाएगा, यह देखिए, और इस परकार से देखिए, यह जो लैपटॉप है, एफ 15, एंटेल का, तो इस परकार से जो ही दिखेगा, यह बैटरी बगेरा, इसमें देखिए, कितनी बड़ी बैटरी लगी हुई है, वो 90 वाट अवर की इसमें जो है बैटरी है, काफी बड़ी बैटरी लगी हुई है, तो इस परकार से देखिए, इसके अंदर का सिस्टम है, आपका ए 15-2021 मॉडल है, तो यह गेमिंग लेपटॉप है, तो आपनी देख लिया, अब हम जो है, अपनी SSD लगाएंगे इसमें, तो इसमें देखिए, एक स्क्रू दिया हुआ है, पहले से काफी अच्छी बात है, कई लेपटॉप मेंने देखिए, उनमें स्क्रू नहीं दिया होते हैं, तो यह नट बहुत जरूरी होता है, छोटा सा नट है, लेकिन नहीं मिलता है, तो दिक्कत होती है, तो इसमें पहल इसको टाइड कर देना है अच्छी तरीके से और बस इतना से करना होता है और यह आपकी SSD जो है 500GB की लग गए तो देखिए काफी easy है लगाना सभी laptop में इसी पिरकार से लगाना होता है और अगर screw नहीं है तो उसकी आपको जुगाड या मार्केट से लाना पड़ेगा अगर तो में screw नहीं दिया है आपके laptop में तो मेरे laptop में तो दिया है और जो SSD जो company देती है वह आपको screw नहीं देती है तो देखिए आप मैं बापस से लगा दूँगा जैसे खोला अब ऐसे ही लगा दूँगा इसको और पहले तो सबसे पहले इसके जो लगाना होते है इस परकार स आप चारो साइट से इसको दबा दीजिए आपको थोड़ी सी आवाज भी आएगी लॉक जैसी लगेंगे तो यह देखी इस प्रकार से आपको लॉक करना है और अभी हम जो है इसके नट या पोलने कि स्कुरू टाइट नहीं करेंगे क्योंकि अभी हम चेक करेंगे कहीं हमारी SSD खराब है या फिर वो सही से नहीं लगी है तो हम चेक करेंगे नहीं तो होगा क्या कि आपने सब स्कुरू टाइट कर दी पता लगा आपके SSD खराब निकली तो फिर से आपको महनत करना पड़ेगी फिर से आपको खोलना पड़ेगा पूरा लैप्टॉप तो अभी मैं चेक करूँगा कि मेरी जो SSD समसंग की 970 EVO Plus वो डिटेक्ट हो रही है या नहीं सही से लगी है या नहीं तो अभी हम चेक कर लेते हैं तो पूरा पता लग जाएगा तो अभी देखते हैं तो इस परकार से पहले आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा क्यों को फॉर्मेट करना पड़ेगा नई SSD जो होती है उसको फॉर्मेट करना पड़ता है तब ही वो सो होगी माई कम्पूटर में तो देखे इस परकार से सो हो रही है और आपको 465 GB की स्पेस मिलेगी पूरी स्पेस तो मिलेगी नहीं 500 GB तो ऐसा नहीं कि 500 GB मिल जाएगी ये तो आपको पता होगा तो इस परकार से हम पार्डिसेन क्रियेट कर लेते हैं तो इदार कुछ भी नाम बगेर भी देना हो तो दे सकते हैं तो हम पार्डिसेन क्रियेट कर लेंगे तो ये सो होने लगेगी तो ये देखे पार्डिसेन क्रियेट हो गया है मतलग ये देखे एसेटी डेटेक्ट हो गई है और ये सही है मतलग कोई खराब नहीं है वो सही परकार से लगी है तो दो partition जो है already मैंने पहले से create करके रखे थे तो ये तीसरी SSD हो गई आपकी 500 GB की जो की space आपको 465 GB का मिलता है तो दोस्तो मेरे वीडियो तरी खतम होता है और इस टाइप सा अगर आपको और भी वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हो आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो तो आज के लिए वस इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करतीजिएगा फर मिलेंगे नेक्स वीडियो में जब तक आप बने रही हो देखते रही है आपके अपने चैनल में है Knowledge for Tech